देश की निगाहें इस वक्त पाँच राज्यों के विधानसभा चुनावों पर लगी हैं। विधानसभा चुनावों को दिल्ली की सत्ता का सेमीफाइनल माना जा रहा है, क्योंकि जिस दल को जीत मिली उसके लिए 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में जीत के चांस बढ़ जाएँगे। पाँच में से तीन बड़े राज्यों में मुकाबला बीजेपी और कांग्रेस के बीच है। ऐसे में नजरें इन दोनों दलों पर टिकी हुई हैं। लेकिन इन सब के बीच देश की सियासत को प्रभावित करने वाले दूसरे सबसे बड़े राज्य महाराष्ट्र में भी काफी सियासी उलट-पलट देखने को मिल रहा है। यूपी के बाद महाराष्ट्र में लोकसभा की सबसे ज्यादा सीटें हैं। इसी के चलते इस राज्य पर एनडीए और इंडिया गठबंधन की नजरें सबसे ज्यादा लगी हुई हैं। बीजेपी ने सत्ता के लिए इस राज्य में पहले शिवसेना और फिर एनसीपी में टूट कर आई। इससे इंडिया गठबंधन को झटका तो लगा, लेकिन अब बीजेपी को बड़ा झटका लगता दिखाई दे रहा है, क्योंकि राज्य में अब बीजेपी की सत्ता के दिन जल्द ही पूरे होने वाले हैं। महाराष्ट्र के पुणे में प्रताप राव पवार के घर पर उप मुख्यमंत्री Ajit Pawar ने Sharad Pawar से मुलाकात की। Ajit Pawar के परिवार ने एक साथ खाना खाया। उधर इस मुलाकात के बाद Ajit Pawar फौरन दिल्ली पहुँच गए, जहाँ उन्होंने Amit Shah से मुलाकात की। तो क्या फिर कोई खेला कर सकते हैं Ajit Pawar? इसी पर करेंगे विस्तार से चर्चा अपनी इस स्पेशल रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं हूँ परवीन शेख। आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। क्या बीजेपी के साथ फिर खेल करने जा रहे हैं Ajit Pawar? क्या महाराष्ट्र में फिर बदलने जा रही है सत्ता? एनसीपी बंटवारे के बाद Sharad Pawar और Ajit Pawar में मुलाकात। क्या Eknath Shinde को किनारे लगाने की रणनीति बना रही है बीजेपी? महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री Ajit Pawar पिछले कुछ दिनों से बीमार थे। उनके कार्यालय ने 9 नवंबर को कहा था कि Ajit Pawar कुछ दिन और आराम करेंगे और पवार परिवार की diwali के लिए बारामती नहीं जाएँगे। लेकिन 10 नवंबर को उन्होंने स्वास्थ्य कारणों को किनारे रखते हुए पुणे में Sharad Pawar से मुलाकात की। Sharad Pawar, Ajit Pawar, सुप्रिया सुले, सुनेत्रा पवार और परिवार के दूसरे जो सदस्य थे वो पुणे के बानेर में Sharad Pawar के भाई प्रताप राव पवार के घर पर जमा हुए। इस मुलाकात और बातचीत के बाद Ajit Pawar विशेष विमान से सीधे दिल्ली के लिए रवाना हो गए। इससे महाराष्ट्र के राजनीतिक गलियारों में चर्चाएँ तेज हो गईं। महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम Ajit Pawar 9 नवंबर की देर रात शाम दिल्ली पहुँचे। पवार यहां पहुँचने के बाद सीधे केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah के घर गए। दोनों नेताओं की मुलाकात की खबर से महाराष्ट्र के सियासी हलके में एक बार फिर चर्चा तेज हो गई। दरअसल एनसीपी में बंटवारे के बाद दोनों गुट आमने सामने आ गए हैं। चुनाव आयोग की सुनवाई के दौरान दोनों गुटों के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। दोनों गुटों के नेता दबी जुबां से एक दूसरे की आलोचना कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर Ajit Pawar और Sharad Pawar सार्वजनिक कार्यक्रमों से एक मंच पर आ रहे हैं। सहकारी समितियों के कार्यक्रमों में बैठकें हो रही हैं, बैठकों में चर्चाएँ होती हैं, संवाद के दरवाजे कहीं भी बंद नहीं हैं। इस बीच 10 नवंबर की सुबह दिलीप वलसे पाटिल की Sharad Pawar से मुलाकात के कुछ ही देर बाद Ajit Pawar ने Sharad Pawar से मुलाकात की थी। सुबह दिलीप वलसे पाटिल ने Sharad Pawar से मुलाकात की और उनके बीच करीब एक घंटे तक चर्चा हुई। वलसे पाटिल से मुलाकात के बाद Sharad Pawar प्रताप राव पवार के घर पर गए। प्रताप राव पवार के घर पर सुप्रिया सुले, Ajit Pawar, Sharad Pawar, सुनेत्रा पवार के बीच बैठक हुई। इन सभी के बीच करीब एक घंटे तक चर्चा के बाद Ajit Pawar फौरन दिल्ली के लिए रवाना हो गए।
दिल्ली जाकर Ajit Pawar और प्रफुल्ल पटेल की Amit Shah से मुलाकात की संभावना थी। दरअसल पिछले कुछ दिनों से Ajit Pawar सार्वजनिक कार्यक्रमों में हिस्सा नहीं ले रहे हैं क्योंकि वो डेंगू के कारण बीमार। दूसरी ओर ऐसी भी चर्चाएं हैं कि Ajit Pawar नाराज हैं। क्या अजीत दादा की पवार से मुलाकात से राजनीति में फिर कोई हलचल है? राजनीतिक गलियारों में ऐसी सुगबुगाहट शुरू हो चुकी है। चाचा से मुलाकात के बाद शाह से क्यों मिले अजीत? एनसीपी पर किसका कब्जा होगा? किसका पक्ष है ज्यादा मजबूत? पुणे में Sharad Pawar से मिलने के बाद Ajit Pawar स्पेशल फ्लाइट से सीधे दिल्ली पहुंचे और केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah से उनके आवास पर मुलाकात की। Amit Shah के साथ बैठक के दौरान Ajit Pawar के अलावा प्रफुल्ल पटेल और सुनील तटकरे भी मौजूद रहे। आपको बता दें कि Ajit Pawar के पुणे में Sharad Pawar से मिलने और उसके बाद दिल्ली आकर गृहमंत्री Amit Shah से मुलाकात करने के बाद महाराष्ट्र की राजनीति में एक बार फिर कयास लगने शुरू हो गए हैं। गौरतलब है कि एनसीपी पर चाचा और भतीजे में से किसका कब्जा होगा, किसे पार्टी का सिंबल मिलेगा, इसको लेकर दोनों में तनातनी जारी है। चुनाव आयोग के सामने ये मामला लंबित है। Ajit Pawar और Sharad Pawar दोनों गुटों ने अपना अपना दावा पेश किया है। आपको बता दें, ये सब तब शुरू हुआ था जब 2 जुलाई 2023 को Ajit Pawar अपने समर्थक विधायकों के साथ Eknath Shinde सरकार में शामिल हो गए थे। डिप्टी सीएम पद की शपथ ले ली थी और चाचा Sharad Pawar का साथ छोड़ दिया था। हालांकि अगर मजबूत पक्ष की बात करें तो चाचा और भतीजे में से भतीजे का पक्ष ज्यादा स्ट्रांग नजर आता है, लेकिन जमीन पर Sharad Pawar की पकड़ ज्यादा मजबूत है। महाराष्ट्र में एनसीपी के टोटल तिरपन विधायक हैं, जिनमें से 40 के समर्थन का दावा Ajit Pawar करते हैं। एक तरफ जहां Ajit Pawar शिंदे सरकार में शामिल हैं, डिप्टी सीएम भी बन चुके हैं, लेकिन Sharad Pawar गुट अभी भी विपक्ष में बैठे हैं। Ajit Pawar की पहले Sharad Pawar और फिर तुरंत बाद Amit Shah से मुलाकात से बड़ी राजनीतिक हलचल की अटकलें लगाई जाने लगी हैं। क्या 2024 चुनाव को लेकर Sharad Pawar बना रहे हैं खास रणनीति? क्या महाराष्ट्र में मोदी को लगने वाला है बड़ा झटका? Sharad Pawar के अपने भतीजे और महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम Ajit Pawar के साथ लगातार मुलाकातों का दौर चल रहा है। पहले इस मुलाकात से इंडिया गठबंधन की पार्टियां परेशान थीं, लेकिन अब बीजेपी परेशान दिखाई दे रही है, क्योंकि Sharad Pawar के तेवर इस समय बीजेपी को डरा रहे हैं, जो दावा कर रहे हैं कि लोकसभा चुनाव में राज्य की 48 में से कम से कम 40 सीटें इंडिया गठबंधन के हिस्से में आने वाली हैं। लेकिन बीजेपी को अभी लोकसभा चुनाव से ज्यादा डर राज्य की सत्ता को लेकर लग रहा है, जो उसके हाथ से फिसलती हुई दिखाई दे रही है। और इसी के चलते जहां इंडिया गठबंधन में लोकसभा चुनावों के लिए सीट बंटवारे को लेकर शुरुआती चर्चाएं चल रही हैं, तो एनडीए में फिलहाल कौन सी पार्टी रहेगी, कौन सी बाहर जाएगी, कौन सी पार्टी बचेगी या नहीं बचेगी, तमाम सवाल उठ रहे हैं। पहला सवाल तो Eknath Shinde की पार्टी पर ही उठ रहा है, क्योंकि शिवसेना का मामला सुप्रीम कोर्ट में है, उनकी सदस्यता चली जाती है तो पार्टी भी चली जाएगी, इसकी सबसे ज्यादा उम्मीदें हैं। और इन सब के बीच Sharad Pawar इंडिया गठबंधन के नेताओं के साथ ही दूसरे दलों के नेताओं से भी मिल रहे हैं और अपने भतीजे के साथ होने वाली उनकी मुलाकात महाराष्ट्र की राजनीति में बड़े सियासी बदलाव का संकेत दे रही है। दरअसल हम जिस मुलाकात की बात कर रहे हैं वो पुणे के एक स्कूल के कार्यक्रम में हुई थी, जहां Sharad Pawar और Ajit Pawar दोनों पहुंचे थे।
दोनों ने मंच साझा किया। दोनों नेताओं के एक कार्यक्रम में एक मंच पर बैठने के बाद तस्वीरें सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुई थी, जिसके बाद से ही दावा किया जा रहा है कि Ajit Pawar चाचा Sharad Pawar के साथ एनसीपी में वापसी का मन बना रहे हैं। Sharad Pawar के साथ Ajit Pawar की एक ही मंच पर मौजूदगी ने बीजेपी खेमे में उस वक्त भी खलबली मचा दी थी, जिसके बाद खुद Amit Shah ने Ajit Pawar को मनाया था। तब से ही ये कहा जा रहा है कि Ajit Pawar फिर से कोई बड़ा खेला कर सकते हैं, क्योंकि ये पहला मौका था जब मंच पर Sharad Pawar और Ajit Pawar के साथ सुप्रिया सुले भी मौजूद थी। Ajit Pawar की बगावत के बाद सुप्रिया सुले ने उनके खिलाफ एक शब्द नहीं बोला है। उल्टा जब उनसे सवाल किया गया था कि अगर Ajit Pawar सीएम बनते हैं तो उनकी प्रतिक्रिया क्या होगी, तो सुले ने कहा था कि उन्हें सबसे पहले वो बधाई देंगे, लेकिन यह भी सच है कि उन्हें बीजेपी नहीं इंडिया गठबंधन सीएम बनाएगा। यानी सुले संकेत दे चुकी थी ये जल्द ही कुछ बड़ा होने वाला है। Ajit Pawar एक बार फिर पवार परिवार के साथ आने के संकेत दे रहे हैं। Sharad Pawar के साथ होने वाली उनकी लगातार मुलाकातें इसी ओर इशारा कर रही हैं, यानी बीजेपी को बड़ा झटका देने की तैयारी हो गई है। इस बीच नजरें सुप्रीम कोर्ट और विधानसभा स्पीकर पर भी लगी हुई हैं। ऐसे में कहा जा रहा है कि जो फैसला आएगा उससे शिंदे सरकार जाने की तारीख भी तय हो जाएगी और शिंदे सरकार के जाने के साथ ही जो नई सरकार बनेगी वो एनडीए गठबंधन की नहीं होगी, बल्कि इंडिया गठबंधन सरकार बनाएगी, क्योंकि जो संकेत मिल रहे हैं उसमें साफ है कि चाचा भतीजा फिर एक साथ आ जाएंगे और इसके बाद राज्य में फिर इंडिया गठबंधन की सरकार बन सकती है। और इसी डर को लेकर दावा किया जा रहा है कि बीजेपी की कोशिश है कि Eknath Shinde पर फैसला किसी तरह से लोकसभा चुनावों तक खिंच जाए, जिससे इसका असर लोकसभा चुनावों पर ना दिखाई दे और लोकसभा चुनावों के बाद अगर सरकार चली भी जाती है तो बीजेपी को इसका ज्यादा नुकसान नहीं होगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट से जो संकेत मिल रहे हैं उसमें साफ है कि फैसला लोकसभा चुनाव की जगह पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणाम के आने के बाद ही आ सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट शिंदे पर अब ज्यादा मोहलत देने को तैयार नहीं है और शिंदे पर फैसला होते ही एनडीए गठबंधन महाराष्ट्र में पूरी तरह से बिखर जाएगा। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।